Assalamu Alaikum Dosto, मैं हूं शाहरुख और आप में से कई सारे लोगों के पास स्मार्टफोन होगा, लेकिन उस स्मार्टफोन में शायद Power Button तो होगा ही। <laughs> दोस्तों मैं मजाक कर रहा हूं, सभी स्मार्टफोन में पावर का बटन होता है, लेकिन उसमें आप जो Power Button का इस्तेमाल करते हैं सिर्फ और सिर्फ दो ही काम में करते हैं, पावर ऑन और पावर ऑफ करने में या फिर लॉक स्क्रीन को ऑन ऑफ करने में। उसके अलावा आप Power Button पर ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं, लेकिन आपको पता भी नहीं होगा कि Power Button से आप क्या कुछ कर सकते हैं। दोस्तों हमारे Power Button में इतना ज़्यादा ताकत है कि न्यूक्लियर वॉर शुरू कर दे। देखिए दोस्तों मैं मजाक कर रहा हूँ, लेकिन मैं आपको आज बताने वाला हूँ Power Button के 10 ऐसे ट्रिक्स के बारे में जो कि आप अपना सकते हैं और ये जो Power Button का इस्तेमाल है आपको बिल्कुल चौंका देगा कि आप Power Button से इतना कुछ कर सकते हैं। लेकिन सबसे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए, वरना आप ऐसे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस को मिस कर जाएंगे। तो गाइज यहाँ पे सबसे पहले मैं बात करूंगा बिल्कुल ही बेसिक सी चीज़ों के बारे में और उसके बाद धीरे धीरे करके बढ़ूंगा कि आप उससे कितना ज़्यादा और अच्छी अच्छी चीज़ें कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको एक बात पहले कहना चाहूँगा, अगर आपका स्मार्टफोन का सॉफ्टवेयर ज़्यादा कस्टमाइजेबल नहीं है तब आप Power Button से ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते हैं। यानी कि मान लीजिए अगर आपने स्टॉक एंड्रॉइड वगैरह दिया हुआ है तो फिर Power Button की काफ़ी ज़्यादा लिमिटेशन हो जाती है। लेकिन मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ Miui का वर्जन 10 के बारे में। दोस्तों Miui का 10 में इतना ज़्यादा ऑप्शन दिया गया है कि आप Power Button को 10 से 11 अलग अलग तरीके से अपना सकते हैं और उसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैं बात कर लेता हूँ सबसे पहले कुछ बेसिक सी चीज़ों के बारे में। सबसे पहली चीज़ दोस्तों, आप Power Button से अपने फ़ोन को पावर ऑन और पावर ऑफ कर सकते हैं। ये तो बहुत सी बेसिक सी चीज़ें, आपको बस वॉल्यूम बटन को, Power Button को बस दबाए रहना है और Power Button को दबाए रहेंगे तो आपका जो फ़ोन है वो ऑन हो जाएगा और फिर Power Button को दबाए रहेंगे तो आपका जो फ़ोन है वो ऑफ हो जाएगा। लेकिन जो दूसरी सी चीज़ मिलती है दोस्तों वो यह है कि आप Power Button से रिकवरी मोड में भी जा सकते हैं और फास्ट बूट मोड में भी जा सकते हैं। यानी कि Power Button और वॉल्यूम डाउन बटन को दबाए रहना है तो चला जाएगा आपका फास्ट बूट मोड में, और फिर से Power Button और वॉल्यूम अप बटन को दबाए रहना है एक साथ तो चला जाएगा रिकवरी मोड में। तो ये सब कुछ सिंपल सी चीज़ है। अब अगर आपके फ़ोन में रिकवरी मोड है तो आप Power Button का इस्तेमाल कर सकते हैं किसी भी ऑप्शन को सेलेक्ट करने के लिए, यानी कि वॉल्यूम अप डाउन बटन से आप किसी भी ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन Power Button से उस पर क्लिक कर सकते हैं। तो ये भी कुछ ऑप्शन आपको जो है मिल जाता है। आपका जो Power Button है वो कर्सर की तरह एक तरह से काम करने लगता है। लेकिन उसके बाद दोस्तों कुछ और चीज़ें हमें मिल जाती हैं, जैसे कि अगर आपका फ़ोन ऑन है तो Power Button को एक बार दबाएंगे तो आपका जो फ़ोन है वो लॉक हो जाएगा और दोबारा दबाएंगे तो आपका जो फ़ोन है वो अनलॉक हो जाएगा या फिर स्क्रीन का जो लाइट है वो ऑन हो जाएगा। तो ये सब कुछ बेसिक सी चीज़ें हैं जो दोस्तों जो कि मिल जाती है। उसके बाद दोस्तों एक और बेसिक सी चीज़ ये है कि आप Power Button से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। यानी कि अगर आपके पास फ़ोन है और अगर आप अपने फ़ोन के अंदर का डिस्प्ले को कैप्चर करना चाहते हैं, फोटो खींचना चाहते हैं अपने डिस्प्ले के सॉफ्टवेयर को, तो वहाँ पर आप कर सकते हैं। तो आपको बस वॉल्यूम डाउन बटन और Power Button को दबाए रहना है फ़ोन ऑन में, और उसके बाद आपका जो स्क्रीनशॉट है वो ले लेगा और फिर आप उस स्क्रीनशॉट को शेयर वगैरह कर सकते हैं। तो Power Button और वॉल्यूम डाउन बटन के कॉम्बिनेशन से आप बहुत सारी चीज़ें कर भी सकते हैं। तो स्क्रीनशॉट लेने के लिए काफ़ी बेहतरीन है।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हमें कुछ ऐसे ऑप्शन मिल जाते हैं जो कि सिर्फ और सिर्फ कस्टमाइजेबल रोम में मिलते हैं, जैसे कि Mi। अभी तक मैंने जितना भी ऑप्शन बताया वो सब किसी भी फ़ोन में काम करेगा, लेकिन इसके बाद जो मैं ऑप्शंस बताने वाला हूँ वो हो सकता है कि सिर्फ और सिर्फ उन्हीं फ़ोन्स में काम करे जिसमें Mi है या फिर दोस्तों कुछ और सॉफ्टवेयर है जैसे कि सैनोजन मोड हो गया, लीनिएज ओएस हो गया, रिजरेक्शन रिमिक्स हो गया, तो उन सभी सॉफ्टवेयर वगैरह में काम करेगा। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहली चीज़, आप चाहे तो Power Button से टॉर्च को ओपन कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपने शायद देखा होगा कि बहुत सारे फ़ोन होते हैं जिसमें Power Button का जेस्चर दिया रहता है कि डबल टैप कीजिए Power Button जिसमें टॉर्च ऑन हो जाएगा। तो बहुत सारे कस्टम रोम में सपोर्टेड है, Mi में भी सपोर्टेड है। तो अगर आपको जाना है सेटिंग्स में और उसके बाद जाना है एडिशनल सेटिंग्स में, बटन एंड जेस्चर शॉर्टकट में, और वहां पे आपको मिल जाता है टर्न ऑन टॉर्च का ऑप्शन। तो उसमें आपको सेलेक्ट कर लेना है कि अगर मैं अपने Power Button को टैप करूं तो जो टॉर्च है वो ऑन हो जाए। तो टर्न ऑन टैच में double tap to power button पर सेलेक्ट कर देना है और उसके बाद आप अपने फोन की स्क्रीन पर रह करके या फिर लॉक स्क्रीन पर रह करके या फिर दोस्तों आपका फोन का लॉक स्क्रीन ऑफ भी है तो उस वहीं पर रह करके दोस्तों आप डबल टैप करेंगे Power Button को तो आपका जो फोन का टॉर्च है वो ऑन हो जाएगा। तो ये काफी अच्छा शॉर्टकट मिल जाता है। एक एक टैप से तो दोस्तों आपका जो लॉक स्क्रीन है वो लॉक होगा, लेकिन डबल टैप से आपका जो टॉर्च है वो ऑन ऑफ हो जाएगा। नेक्स्ट चीज हमें क्या मिलता है दोस्तों, तो आप चाहे तो अपने Power Button से गूगल असिस्टेंट को भी ओपन कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, Mi के नया बीटा रोम में बिल्कुल इस ऑप्शन को ला दिया गया है। तो आपको जाना सेटिंग्स में, एडिशनल सेटिंग्स में और बटन एंड जेस्चर शॉर्टकट में, और सबसे नीचे मिल जाता है press and hold power button for Google Assistant, तो उसे आपको इनेबल कर देना है। तो अगर आप 0.5 सेकंड तक Power Button को दबाए रहेंगे तो आपका जो गूगल असिस्टेंट है वो खुल जाएगा। तो आपको पता होगा Mi पे गूगल असिस्टेंट को खोलना काफी ज्यादा मुश्किल है, लेकिन अगर आप Power Button को दबाए रहते हैं 0.5 सेकंड तक आपका जो गूगल असिस्टेंट है काफी आसानी से खुल जाता है। तो ये काफी अच्छी चीज है और ये काफी अच्छा जेस्चर को ऐड किया गया है। लेकिन दोस्तों आप चाहे तो ये जो अगर आप अगर आप ऐसा ऑप्शन को इनेबल कर देते हैं तो पावर मेनू को खोलने में काफी ज्यादा टाइम लग जाता है, यानी कि 0.5 सेकंड में तो गूगल असिस्टेंट खुल जाता है, लेकिन पावर मेनू को खोलने में लगभग 2 से 3 सेकंड तक का टाइम लग जाता है। तो इसलिए अगर आपको इस्तेमाल करना है तो कीजिए, वरना आप इसे ऑफ भी कर सकते हैं। नेक्स्ट चीज हमें क्या मिल रहा था दोस्तों, तो आप चाहे तो Power Button को और भी ज्यादा कस्टमाइज कर सकते हैं, यानी कि पावर प्लस होम बटन को दबाना या फिर पावर प्लस बैक बटन को दबाना या फिर पावर प्लस रिसेंट बटन को दबाना। तो Mi के बटन एंड जेस्चर शॉर्टकट में आपको ऑप्शन यहाँ पर मिल जाता है कि अगर आप पावर प्लस होम बटन को दबाए तो क्या होना चाहिए, पावर प्लस बैक बटन को दबाए तो क्या होना चाहिए। यानी कि आपको जाना सेटिंग्स में, एडिशनल सेटिंग्स में, बटन एंड जेस्चर शॉर्टकट में, और वहां पे मान लीजिए आपको किसी एप्लीकेशन को किल करना है, यानी कि मान लीजिए आप कोई Facebook वगैरह एप्लीकेशन चला रहे हैं और वो एप्लीकेशन हैंग हो जाता है और कोई भी बटन काम नहीं कर रहा है, तो वहां पे आप बटन एंड जेस्चर शॉर्टकट में दोस्तों आप Power Button को असाइन कर सकते हैं क्लोज करंट ऐप में। क्लोज करंट ऐप में दोस्तों अगर आप असाइन करेंगे पावर प्लस बैक बटन को, तो मान लीजिए आपका कोई भी एप्लीकेशन हैंग होता है तो पावर प्लस बैक बटन को एक साथ दबाएंगे तो वो जो एप्लीकेशन है पूरा का पूरा किल हो जाएगा दोस्तों, यानी कि वो एप्लीकेशन बिल्कुल मेमोरी से खत्म हो जाएगा, आपके रैम से खत्म हो जाएगा, जिससे दोस्तों आपका जो एप्लीकेशन है वो हैंग नहीं करेगा आपके डिवाइस को। तो ये भी काफी काफी अच्छा दोस्तों जो ऑप्शन है मिल जाता है। लेकिन ये ऑप्शन उनके लिए ज़्यादा अच्छा है जिनमें फिजिकल की की मिल जाता है, यानी कि फिजिकल नेविगेशन बटन मिल जाता है। जो दोस्तों जेस्चर वगैरह इस्तेमाल कर रहे हैं उनके लिए ये जो ऑप्शन है वो कन्वीनियंट नहीं है।
उसके बाद मिलता है दोस्तों Power Button से आप एंड कॉल कर सकते हैं। जी हाँ, ये भी काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाता है, काफ़ी सारे फ़ोन में मिल जाता है। यानी कि आपको जाना है सेटिंग्स में, एडिशनल सेटिंग्स में, एक्सेसिबिलिटी सेटिंग में, और एक्सेसिबिलिटी सेटिंग में आपको एक ऑप्शन मिलता है power button to end call. अगर आप power button to end call को इनेबल कर देते हैं तो मान लीजिए आप किसी कॉल पे हैं और अगर आपको कॉल कट करना है तो कई बार ऐसा होता है ना कि हमारा प्रॉक्सिमिटी सेंसर ऑन नहीं होता, यानी कि आप कॉल कट करना चाहते हो लेकिन लाइट जो है, लॉक स्क्रीन का लाइट जो है वो जल ही नहीं रहा है, प्रॉक्सिमिटी सेंसर काम ही नहीं कर रहा है, तो इसमें हमारा जो कॉल है वो हैंग हो जाता है। तो आप चाहे तो power button to end call को भी इनेबल कर सकते हैं, जिससे आप जैसे ही Power Button दबाएंगे वो कॉल ऑटोमेटिकली कट हो जाएगा। तो ये ऑप्शन भी मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आई और ख़ास करके जो फोन्स पुराने हैं उनमें ये ऑप्शन काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, या फिर कोई ओल्ड एज का आदमी है जिसको चाहिए ऐसा ऑप्शन तो उनके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो जाता है, जो कि है दोस्तों power button to end call. उसके बाद वन लास्ट और फाइनल चीज़ मैं आपको बता दूं, तो आप चाहें तो Power Button से S O S emergency S M S भी भेज सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, Mi का लेटेस्ट बीटा रोम में ये आपको दिया गया है Power Button का फीचर कि आप एस ओ एस यानी कि दोस्तों इमरजेंसी एस एम एस जो है भेज सकते हैं। अगर आप किसी तकलीफ में हैं, अगर आप किसी पेन में हैं, या फिर अगर आपको लगता है कि आपके ऊपर कोई खतरा मंडरा रहा है तो आप एस ओ एस भेज सकते हैं। तो आपको क्या करना है, सेटिंग्स में जाना है और सेटिंग्स में ही आपको मिल जाएगा एस ओ एस इमरजेंसी का ऑप्शन, उसमें जाना है और उसमें आपको 1 2 3 आप जो है कॉन्टैक्ट ऐड कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट ऐड करने के बाद दोस्तों अगर आप अपने Power Button को लगातार 5 बार दबाएंगे तो 5 बार दबाने के बाद आपको जो मोबाइल है वो ऑटोमेटिकली एसएमएस भेजेगा उन कॉन्टैक्ट्स को जिनको आपने ऐड किया था, और वहां पे एसएमएस भेजेगा दोस्तों, ताकि आपको जो है पहचाना जा सके, आप, आपके पास आपका लोकेशन जा सके और फिर आपका लोकेशन उनके पास चला जाएगा और वो लोग रियल टाइम में आपके फ़ोन को लोकेट कर पाएंगे कि आप कहां पे हैं। तो इससे आपको हेल्प भी मिलेगी। तो Power Button को अगर आप 5 बार टैप करते हैं तो एसओएस मैसेज चला जाएगा उन लोगों के पास जिनका नंबर दोस्तों आपने एसओएस में डाला हुआ है। इससे आपका लोकेशन ट्रैक हो सकेगा और आपको मदद मिल सकेगी। तो ये भी काफ़ी अच्छी सी चीज़ है। दोस्तों मैंने इतनी सारी चीज़ों के बारे में बताया Power Button के बारे में, शायद आप में आप लोग दोस्तों इसमें से 2 या 3 ही चीज़ें हैं जो कि इस्तेमाल करते हैं। मैं बेसिकली दोस्तों पावर ऑफ पावर ऑन इस्तेमाल करता हूँ, लॉक स्क्रीन को ऑन ऑफ इस्तेमाल करता हूँ और स्क्रीनशॉट वगैरह के लिए कभी कभी इस्तेमाल करता हूँ और गूगल असिस्टेंट के लिए आजकल इस्तेमाल कर रहा हूँ। तो इनमें से 4 ही चीज़ें हैं जो कि मैं ज़्यादातर इस्तेमाल करता हूँ। आप बताओ आप लोग क्या क्या इस्तेमाल करते हो इनमें से, और क्या आप और भी और भी ज़्यादा चीज़ों को इस्तेमाल करते हो या नहीं करते हो।
एक ज़रूरी चीज़ दोस्तों, अगर आपका फ़ोन किसी भी स्टेट में फंसा हुआ हो, हैंग किया हुआ हो, तो अगर आप Power Button को 20 सेकंड तक दबाए रहेंगे तो वो फ़ोन ऑटोमेटिकली रीस्टार्ट हो जाएगा। तो इसलिए दोस्तों Power Button से आप रीस्टार्ट कर सकते हैं। अगर आपका फ़ोन बिल्कुल बिल्कुल दोस्तों ख़तरनाक स्टेट में फंसा हुआ हो, हैंग किया हुआ हो, तो भी आप रीस्टार्ट कर सकते हैं। बस Power Button को 20 सेकंड तक दबाए रहना है। ये भी एक यूज़ है।
लेकिन दोस्तों आज का हमारे इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आज की वीडियो पसंद आई और बहुत ज़्यादा फास्ट लगा आज का वीडियो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे वीडियो पर लाइक एंड कमेंट कीजिए। Thank you.